हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज हम स्टार्ट करेंगे ratio and Proportion का इलेवेंथ लेक्चर। और लास्ट लेक्चर में मैंने आपको एक कंसेप्ट बताया था जिसमें किसी पर्सन का शेयर इंक्रीज कर दिया जाता है या डिक्रीज कर दिया जाता है, ठीक है। तो हम उन क्वेश्चंस को किस तरीके से बेसिक मेथड का यूज करके बहुत आसानी से सोल्व कर सकते हैं। तो मैंने कंसेप्ट आपको पूरा समझा दिया था, उसके ऊपर बेस्ड दो क्वेश्चन मैंने आपको करवाए थे। आज मैं उसी कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड चार पांच और अच्छे क्वेश्चन आपको करवाऊंगा और फिर उसके बाद हम नई टाइप स्टार्ट करेंगे जिसमें आपको लास्ट ईयर की इनकम और करंट ईयर की इनकम के ratio गिवन होते हैं, तो इसके ऊपर बेस्ड सारे क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा, ठीक है। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं ये शेयर वाला क्वेश्चन। शेयर जिसमें किसी पर्सन का या तो इंक्रीज कर देते हैं या क्या कर देते हैं, डिक्रीज कर देते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। इसमें कहता है a sum is distributed between A B and C in the ratio nine six and eleven. तो एक कोई पर्टिकुलर अमाउंट है वो ए बी और सी में बांटी जाती है नाइन सिक्स और इलेवन में। तो तीन पर्सन है ए बी सी, इनमें बंटवारा कर दिया उसका नाइन सिक्स और इलेवन में। अब क्या कहता है, if A gives five hundred from his share to C, A ने अपने हिस्से में से पाँच सौ रुपये दे दिए किसको, सी को, तो ratio कितना बन जाता है फोर थ्री और सिक्स। देखो मैं आपको ये बताता हूँ कि ratio का क्वेश्चन हो या अर्थमेटिक का कोई भी क्वेश्चन हो, आपको सबसे पहले चेक क्या करना होता है, क्वेश्चन की कंडीशन। क्वेश्चन के अंदर जो कंडीशन गिवन है ना उसको आपको फुलफिल करवाना होता है। आपको ये गिवन है कि ए ने अपने शेयर में से पाँच सौ रुपये दे दिए किसको, सी को। तो आप मेरे को बताओ बी के शेयर पे असर पड़ेगा क्या? आप कहोगे जी बिल्कुल नहीं पड़ेगा, क्योंकि लेन देन हुआ है ए और सी के बीच में। ए के पाँच सौ रुपये कम होएंगे, सी के पाँच सौ रुपये बढ़ जाएंगे, लेकिन बी का शेयर तो पहले जितना रहेगा। अब बी का शेयर अगर पहले जितना रहेगा तो मुझे बताओ पहले तो इसका शेयर छः था और अब कितना हो गया तीन, तो ऐसे कैसे हो गया? बी के शेयर को तो सेम करो, बी के शेयर को सेम कर दो और उसके बाद क्वेश्चन हो गया खत्म। बी का शेयर देखो एक से मल्टीप्लाई करो ऊपर नौ छः और ग्यारह, नीचे दो से मल्टीप्लाई करोगे आठ छः और बारह। अब क्वेश्चन देखो खत्म हो गया। अब कैसे खत्म हो गया मेरे को बताओ। ये कहता है ए ने अपने हिस्से में से पाँच सौ रुपये सी को दे दिए। देखो ए का हिस्सा पहले नौ यूनिट था, अब कितना हो गया आठ, और इसका ग्यारह था, कितना हो गया बारह, यानी कि एक ratio इसका घटा और इसका बढ़ा, तो एक की वैल्यू कितनी है क्वेश्चन में, ये पाँच सौ रुपये। आपको निकालना क्या है, what is the sum of the share of B and C in the beginning. Starting में बी और सी को टोटल कितना पैसा मिलता था बताओ मेरे को। ये रहा बी, ये रहा सी, टोटल कितनी यूनिट है सत्रह, सत्रह यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी पिचासी सौ रुपये। तो बिल्कुल आसान मेथड मैंने इस क्वेश्चन को सोल्व करने का बता दिया है, बेस्ट मेथड है ये, ठीक है। जो कंडीशन क्वेश्चन में गिवन होती है ना उसको फुलफिल करा दो। क्वेश्चन में ये दे रखा है आपको कि ए ने अपने हिस्से में से सी को पाँच सौ रुपये दिए, तो इसका मतलब है बी का शेयर आपको पहले जितना करना पड़ेगा, उसके बाद क्वेश्चन हो जाएगा आपका खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसमें कहता है कल मैंने आपको जो दो क्वेश्चन कराए थे उसमें मैंने आपको क्या करवाया था, ए बी सी तीनों के शेयर में से कुछ कुछ अमाउंट क्या है माइनस कर दी जाती है, डिक्रीज कर दी जाती है। लेकिन यहाँ पे कभी इंक्रीज करेंगे कभी डिक्रीज करेंगे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कॉन्सेप्ट वही रहेगा। If rupees twenty is added to the share of A, A के शेयर में आपने ट्वेंटी रुपये ऐड कर दिए, यानी कि ए को आपने बीस रुपये फालतू देने हैं, और बी में से क्या कर दो, पच्चीस रुपये कम कर दो, बी में से पच्चीस रुपये कम कर दो, तो जो नया Ratio हो जाएगा ना उनका क्या हो जाएगा, चार Ratio पाँच हो जाएगा, चार Ratio पाँच होएगा। और टोटल कितनी अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट करनी है आपको, इक्कीस सौ पैंसठ, इसमें आपको बी का शेयर बताना है, ठीक है। अब आप मेरे को बताओ, ए कहता है मेरे को जितना हिस्सा मिलना चाहिए ना उससे बीस रुपये फालतू चाहिए मेरे को, और बी कहता है मेरे से पच्चीस रुपये वापस ले लो, तो इसका नेट इफेक्ट क्या पड़ा बताओ, पाँच रुपये कम, यानी कि देखो इससे पच्चीस रुपये आप वापस ले रहे हो और इसमें से बीस इसको दे दो, फिर भी पाँच रुपये तो आपको कम ही डिस्ट्रीब्यूट करने पड़ेंगे ना, यानी कि इक्कीस सौ पैंसठ की जगह आपको सिर्फ इक्कीस सौ साठ रुपये डिस्ट्रीब्यूट करने हैं। किन दोनों में, ए और बी में, किस Ratio में, फोर Ratio फाइव में। तो बताओ अब तो क्वेश्चन हो गया खत्म, ठीक है। ये क्या हो गया, नाइन, नाइन की वैल्यू कितनी है, इक्कीस सौ साठ, तो बताओ एक की वैल्यू कितनी होगी, नौ दूनी अठारह और नौ चौके छत्तीस, एक की वैल्यू होगी दो सौ चालीस, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी नौ सौ साठ और इसकी वैल्यू कितनी होगी बारह सौ। लेकिन नौ सौ साठ और बारह सौ आपके क्वेश्चन का आंसर नहीं है, आपसे पूछा है बी का शेयर, बी के शेयर में से आपने पच्चीस रुपये वापस लिए थे, तो अब पच्चीस रुपये इसको दे दो, तो कितना हो जाएगा बारह सौ पच्चीस रुपये, ये कितना हो जाएगा बारह सौ पच्चीस, और ये इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। अगर आपसे ए का शेयर पूछते, ए के शेयर में आपने क्या करना है, बीस रुपये बढ़ाए हैं, तो बीस रुपये बढ़ाने के बाद ये Ratio हुआ है, तो बीस रुपये क्या ले लो, इससे वापस ले लो। अगर ए का शेयर पूछता तो हमारा ये आंसर होता कितना, नाइन फोर्टी, ठीक है। तो ध्यान रखना है इस ट्वेंटी को जोड़ना नहीं है, क्योंकि ये जो चार Ratio पाँच में बटे हैं ना, ये बीस रुपये बढ़ाने के बाद बांटे गए हैं, तो ओरिजिनल शेयर तो क्या हो जाएगा, बीस रुपये कम होएगा ना, ठीक है। ये करना है आपको क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। बाकी क्वेश्चंस के लेवल से इस क्वेश्चन का लेवल काफ़ी हाई है, लेकिन मैं देखो आपको बिल्कुल बेसिक मेथड से कराऊंगा और बिल्कुल आसानी से आप इस क्वेश्चन को सोल्व कर दोगे। इसमें कहता है छः सौ रुपये को ए, बी और सी में डिवाइड किया गया है, तीनों में डिवाइड कर दिया, यानी कि A plus B plus C तीनों मिला के जो है वो कितने हैं, छः सौ रुपये है। यानी कि मैं क्या मानता हूँ हमेशा क्वेश्चंस में, ए के शेयर को मैं ए मान लेता हूँ, बी के शेयर को बी और सी के शेयर को सी, तीनों का शेयर का सम कितना है, छः सौ रुपये है। अब आपको जो कंडीशन गिवन है उसको ध्यान से पढ़ो, rupees forty more than two fifth of the share of A, यानी कि ए के शेयर का टू फिफ्थ हिस्सा, ए के शेयर का टू फिफ्थ कितना होता है बताओ मेरे को, टू बाई फाइव है, इससे चालीस रुपये ज़्यादा, यानी कि इतना शेयर, बीस रुपये ज़्यादा किससे, two by seven of B share, यानी कि बी के शेयर का दो बटे सात हिस्सा से बीस रुपये ज़्यादा, और ये इक्वल है, तीनों आपको इक्वल दे रखे हैं, ठीक है। और सी के शेयर के नाइन बाय सेवनटीन से कितने, दस रुपये ज़्यादा, ये तीनों क्या है, इक्वल है, ये तीनों इक्वल है, तो आपको ए का शेयर निकालना है। आप बस मेरे को एक बात बता दो, कोई तीन चीज़ें इक्वल है तो वो किसी न किसी नंबर के तो इक्वल होगी। मैंने क्या मान लिया उसको, ये तीनों चीज़ें किसके इक्वल है, के के। अब आप बताओ, ऊपर आपको स्पष्ट इक्वेशन दिख रही है कि a plus B plus C कितना है, छः सौ, तो यहाँ से आप ए बी सी की वैल्यू नहीं निकाल सकते, यानी कि वैल्यू नहीं, मैं कहता हूँ क्या Ratio निकाल लो, या तो Ratio निकाल लो या वैल्यू निकल जाएगी। वैल्यू कैसे निकलेगी बताओ, टू बाय फाइव ए plus forty equal to कितना बताओ के तो यहाँ से ए नहीं निकाल सकते आप। फोर्टी को क्या कर दो माइनस कर दो उधर ले जाके, और टू बाई फाइव को क्या कर दो फाइव बाई टू कर दो, ठीक है। ऐसे ही यहाँ से आप क्या निकाल लेना, बी निकाल लेना। बी कितना होएगा बताओ, टू बाई सेवन का सेवन बाई टू हो जाएगा और के माइनस ट्वेंटी। ऐसे ही आप क्या निकालो, सी कितना आ जाएगा आपका seventeen by nine into K minus ten. अब तीनों की वैल्यू निकाल ली, तीनों की वैल्यू निकाल ली तो क्वेश्चन के according A plus B plus C कितना है बताओ मेरे को, छः सौ। छः सौ है तो इन तीनों को जोड़ के आप किसके इक्वल रख देना, 600 के इक्वल रख देना, तो यहाँ से आपका के कितना आ जाएगा, 100 आएगा, ठीक है। इतनी कैलकुलेशन से आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ये कैलकुलेशन आप बहुत आसानी से कर सकते हो। के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 100। के आ गया तो बस क्वेश्चन ही खत्म हो गया। आपको किसका शेयर निकालना है, ए का। मेरे को बताओ ए का शेयर कितना है, ये दिखाई दे रहा है आपको, ए का शेयर कितना है, फाइव बाय टू इंटू में के माइनस फोर्टी, और के की वैल्यू कितनी आएगी सोल्व करके हंड्रेड, हंड्रेड में से फोर्टी गए सिक्सटी, तो ये कितना आ गया आपका डेढ़ सौ रुपये, ठीक है। के ए का शेयर निकालना था, कितना आ गया डेढ़ सौ। अगर बी का शेयर निकालना होता तो बी का शेयर कैसे निकालते बताओ, ये रहा बी का share seven by two into K minus twenty, K की वैल्यू हंड्रेड, हंड्रेड में से ट्वेंटी गए एट्टी, एट्टी को टू से डिवाइड करोगे फोर्टी, फोर्टी इंटू सेवन कितना हो गया टू एट्टी। अगर सी का शेयर पूछता तो ये रहा सी का शेयर कितना है बताओ, सेवनटीन बाई नाइन और हंड्रेड माइनस टेन यानी कि नाइन्टी, तो ये कितना हो गया टेन, ये कितना हो जाएगा एक सौ सत्तर रुपये। तो मैंने आपको तीनों के शेयर निकाल के दिखा दिए। तो इस कॉन्सेप्ट के ऊपर सबसे जो टफ क्वेश्चन था ना वो ये था, और मैंने आपको देखो बिल्कुल आसानी से बता दिया बिना कोई ट्रिक वगैरह का यूज करे। सबसे आसान मेथड है इस क्वेश्चन को सोल्व करने का। कैलकुलेशन देखो आपकी फास्ट होनी चाहिए, अगर कैलकुलेशन करने से डरोगे तो आप एग्जाम पास बिल्कुल भी नहीं कर पाओगे। कैलकुलेशन करने से कभी मत डरो, सोल्व करो। सोल्विंग जितनी ज़्यादा करोगे ना आप क्वेश्चन की, आपकी कैलकुलेशन उतनी स्ट्रॉन्ग होएगी। शॉर्ट ट्रिक देखने से, स्क्वेयर याद करने से, ठीक है ना, प्लस माइनस की ट्रिक याद करने से कैलकुलेशन कभी भी स्ट्रॉन्ग नहीं बनती। कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग बनती है जब आप क्वेश्चंस को सोल्व करते हो। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को सोल्व करोगे ना, आपको क्वेश्चन सोल्व करने का तरीका पता लगेगा कि इस क्वेश्चन की कैलकुलेशन को हम आसान मेथड से कैसे कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें कहता है पंद्रह हज़ार पाँच सौ पच्चीस रुपये को डिवाइड किया गया है सुनील, अनिल और जमील के बीच में। सुनील, अनिल और जमील के बीच में इतने रुपए को डिवाइड कर दिया। अब कहता है such that if rupees twenty two, thirty five and forty eight is diminished, यानी कि कम कर दिए जाए, इनके हिस्से में से कितने कितने कम कर दिए, बाईस रुपये, पैंतीस रुपये और अड़तालीस रुपये। जो पिछला क्वेश्चन मैंने करवाया है और दो क्वेश्चन अब जो मैं करवाने वाला हूँ, ये इस कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड सबसे टफ क्वेश्चन माने जाते हैं, बच्चों को सबसे मुश्किल लगते हैं। मैं आपको बेसिक मेथड से और आसान तरीके से इसको करवाऊंगा, ठीक है। तो Ratio के जितने भी क्वेश्चन है ना, मैं कहता हूँ कोई भी कॉन्सेप्ट मैं आपको करवा रहा हूँ, जहाँ से भी जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, मैं किसी भी क्वेश्चन को स्किप नहीं करता। मेरा ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि किसी भी कॉन्सेप्ट का ओवरव्यू आपको दे दिया, उसके ऊपर बेस्ड दो तीन आसान क्वेश्चन करवा दिए और कॉन्सेप्ट को ख़त्म कर दिया। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करता। मैं जितने भी क्वेश्चन बनते हैं ना उस कॉन्सेप्ट के ऊपर, मैं सारे क्वेश्चन आपको करवाता हूँ, ताकि आपको कोई नया क्वेश्चन ढूंढने पे भी मिले ही ना। आपको ये लगेगा कि ये क्वेश्चन तो मैंने किया हुआ है, ये क्वेश्चन भी मैंने किया हुआ है, ठीक है। तो आपको कोई भी बुक सोल्व करने में फिर मजा आएगा, क्योंकि आपके पहली बार में क्वेश्चन सोल्व होने लग जाएंगे।
डिमिनिश कर दे तो नया Ratio उनका क्या हो जाएगा बताओ। अगर ये माइनस कर दे तो नया Ratio कितना हो गया, सेवन, टेन और थर्टीन। इससे, इसके बाद आप एक बार कुछ मत पढ़ो, इतना क्वेश्चन में अगर आपको दिया होता है तो मेरे को बताओ, हमने कल के लेक्चर में जो दो, दो क्वेश्चन किए थे उसमें हम क्या निकाल सकते हैं, इनका ओरिजिनल शेयर निकाल सकते हैं, तो निकाल लो ओरिजिनल शेयर। बताओ कैसे निकलेगा ओरिजिनल शेयर। ये कितने हो गए, सत्तर, एक सौ पाँच, ये टोटल एक सौ पाँच रुपये हो गए, ठीक है। यानी कि पंद्रह हज़ार पाँच सौ पच्चीस में से आप एक सौ पाँच रुपये क्या करते हो माइनस, आपको डिस्ट्रीब्यूट करने हैं सिर्फ कितना, पंद्रह हज़ार चार सौ बीस रुपये। इतने को आपने डिस्ट्रीब्यूट करना है, किस Ratio में डिस्ट्रीब्यूट करना है बताओ मेरे को, सेवन, टेन और थर्टीन। ये कितना होगा, सत्रह, सत्रह और तेरह तीस, तीस की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी है बताओ, पंद्रह हज़ार चार सौ बीस। एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी, ये दो सौ छियासठ, ये आपकी आएगी। एक की वैल्यू करोगे तीन जीरो पाँच पंद्रह और वन फाइव हंड्रेड फोर्टीन, एक की वैल्यू कितनी आ गई फाइव हंड्रेड फोर्टीन। तो मेरे को बताओ सात की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सात की वैल्यू आपकी आ जाएगी पैंतीस सौ अठानवे, मल्टीप्लाई करनी है मल्टीप्लाई कर लेना। और इसकी वैल्यू दस की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी इक्यावन सौ चालीस, और तेरह की वैल्यू इक्यावन सौ चालीस में पंद्रह सौ बयालीस और जोड़ दो तो कितना हो जाएगा आपका बताओ, चालीस में जोड़ोगे तो छियासठ सौ बयासी ये आ जाएगी, ठीक है। कैलकुलेशन करने का आपका तरीका पता होना चाहिए। अच्छा मेरे को बताओ क्या ये ओरिजिनल शेयर आ गया क्या? ओरिजिनल शेयर नहीं आया, ये शेयर आया है जब हमने बाईस रुपये, पैंतीस रुपये और अड़तालीस रुपये घटाए थे। बच्चे गलती कर देते हैं, इसी को आंसर टिक कर देते हैं, लेकिन ये नहीं है आंसर। ओरिजिनल शेयर जो इनका था ना वो ये था। अगर आपसे तीनों में से किसी भी पर्सन का ओरिजिनल शेयर पूछ लिया जाता तो आप इसमें से आंसर टिक कर देते, आपका आंसर बिल्कुल ओके आएगा, ठीक है। लेकिन आपसे ये नहीं पूछा क्वेश्चन में। क्वेश्चन में क्या पूछा है, थोड़ा और टफ बना दिया क्वेश्चन को। कहता है what would have been the ratio of their sums if 1677 and 37 be added to their original share. ये तो इनका ओरिजिनल शेयर आ गया, इसमें कहता है सोलह रुपये इसमें ऐड कर दो और सतहत्तर रुपये इसमें ऐड कर दो और सैंतीस रुपये इसमें ऐड कर दो। अब जो ये शेयर बनेगा ना, इसका आपको Ratio निकालना है, ठीक है। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये शेयर कितना बनेगा, छत्तीस सौ छत्तीस, ये बन जाएगा आपका बावन सौ बावन और ये बनेगा आपका कितना, सतासठ सौ सतासठ। एक सौ एक पे कटेगा, एक सौ एक पे कटेगा, ये छत्तीस आ जाएगा, ये बावन आ जाएगा और ये सतासठ आ जाएगा, ठीक है। और यही इस क्वेश्चन का आंसर है। तो सबसे टफ क्वेश्चन बच्चे इसको मानते थे, आज के बाद मैं नहीं कहता ये क्वेश्चन आपको टफ लगेगा। और इससे भी टफ एक और क्वेश्चन ये अब मैं आपको करवाता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन है, उसमें क्या है, डाटा चेंज हो गया बस। देखो इसमें क्या कहता है, आठ हज़ार पचपन रुपये का सम सुजीत, मंजीत और रंजीत तीनों में बांटा जाता है। सुजीत, मंजीत और रंजीत में बांट दिया। अगर बीस रुपये, अठारह रुपये, इसमें स्टेटमेंट में बस क्या है, इंग्लिश मीडियम वाले चेंज कर लेना, ये चौबीस और तिरपन और ये आठ, यहाँ पे तैंतीस की जगह कितना कर लेना, आठ कर लेना, ठीक है। हिंदी मीडियम की स्टेटमेंट सही है, इंग्लिश में यहाँ पे तैंतीस की जगह आठ रुपये कर लेना। ये क्वेश्चन अब सही हो गया, ठीक है। कहता है अगर इसमें से डिमिनिश कर दो, घटा दो बीस रुपये, अठारह रुपये और सैंतीस रुपये, तो जो बाकी इनका जो सम होगा ना, उनका Ratio कितना हो जाएगा, ग्यारह, नौ और दस, ये हो जाएगा। मैंने कहा था इतना क्वेश्चन पढ़ो बस एक बार, इसके आगे मत पढ़ो। यहाँ के बाद आप ओरिजिनल शेयर निकाल लो। मुझे बताओ टोटल आठ हज़ार पचपन रुपये है, कम कितना हो गया बताओ, अड़तीस और सैंतीस पिचहत्तर रुपये, यानी कि सेवेंटी फाइव इसमें से कम करोगे तो उनासी सौ अस्सी रुपये। उनासी सौ अस्सी को बांट दो किसमें, एस एम और आर में, ग्यारह नौ और दस, ग्यारह और नौ उन्नीस, ग्यारह और नौ बीस, बीस और दस तीस, तीस की वैल्यू कितनी है आपकी सेवन नाइन एट जीरो, एक की वैल्यू कितनी होगी बताओ, दो सौ छियासठ होगी। एक की वैल्यू अगर दो सौ छियासठ होगी तो मुझे बताओ ग्यारह की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आप बहुत आसानी से निकाल सकते हो, कितनी होगी उनतीस सौ छब्बीस, और नौ की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी तेईस सौ चौरानवे, और दस की वैल्यू कितनी हो जाएगी दो सौ छियासठ को दस से गुणा करोगे ये हो गया। लेकिन मैंने फिर कहा ये ओरिजिनल शेयर बिल्कुल भी नहीं है। ओरिजिनल शेयर कब आएगा, जब आप इसमें ट्वेंटी ऐड करोगे, इसमें आप एटीन ऐड करोगे और इसमें आप थर्टी सेवन ऐड करोगे, हो गया ये, ठीक है। लेकिन आपसे ओरिजिनल शेयर भी नहीं पूछा, आपसे तो इसने क्या पूछा है कि अगर इनके शेयर में कुछ कुछ पैसा और ऐड कर दें, कितना कितना, चौबीस रुपये, आठ रुपये और तिरपन रुपये ऐड कर दें तो उनका ओरिजिनल शेयर में उनका Ratio बताओ, ठीक है। तो कितने ऐड करेंगे बताओ, इसमें चौबीस, इसमें कितना ऐड करेंगे आठ, और इसमें कितना ऐड करेंगे तिरपन। तो इनको ऐड कर देना। ऐड करने के बाद जो आपकी वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी देखो, उनतीस सौ सत्तर रुपये यहाँ से आ जाएगी और चौबीस सौ बीस रुपये यहाँ से आ जाएगी और सत्ताईस सौ पचास रुपये यहाँ से। एक जीरो से एक जीरो काट दो, मैं कहता हूँ एक जीरो काट दो, और अब ग्यारह से ये तीनों क्या हो रहे हैं, भाग हो रहे हैं। ग्यारह से भाग करोगे, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह दूनी बाईस, और ग्यारह पे काटोगे ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह पंजे पचपन, तो ये आपका आंसर आ गया। देखो सत्ताईस, बाईस और पच्चीस। तो सबसे टफ क्वेश्चन थे ये दोनों के दोनों, ठीक है। और एक इससे पहले वाला जो मैंने आपको क्वेश्चन कराया था, लेकिन आज के बाद आपको ये क्वेश्चन टफ नहीं लगेंगे। मैंने ना तो कोई टफ कैलकुलेशन आपको बताई, ना कोई टफ आपको मेथड बताया। मैं बेसिक मेथड के ऊपर चलता हूँ। कैलकुलेशन मेरी अच्छी है तो मैं कहता हूँ मैथ्स में कैलकुलेशन अगर अच्छी होगी ना आपकी, तभी आप मैथ में एक्सेल कर पाओगे, अदरवाइज आप इंटेलिजेंट बच्चों को कभी कम्पीट नहीं कर पाओगे लाइफ में, ठीक है। कैलकुलेशन आपकी बहुत स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, तब जाके आपका मैथ्स अच्छा हो सकता है। सिर्फ एक ही तरीका है, प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब इस कॉन्सेप्ट के ऊपर जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे ना, मैंने आपको सारे करवा दिए, ठीक है। अब हम करेंगे last year income and current year income based question. इसका क्या मतलब है देखो, मान लो ए और बी दो पर्सन है, मैं बिल्कुल बेसिक से बताता हूँ, फिर आपको कोई भी कंफ्यूजन रहेगी नहीं, ऐसे क्वेश्चन को आप सोल्व कर दोगे। ए और बी दो पर्सन है, इनकी इस साल की इनकम का Ratio, या आप ये मान लो, आप ये मान लो ये लास्ट ईयर की इनकम है, ये क्या है इनकी लास्ट ईयर की इनकम है। लास्ट ईयर का मतलब जैसे अब मान लो 2021 चल रहा है, तो ये इनकी इनकम कब कब है, इन ईयर 2020। ये 2020 में पैसा कमाते थे तीन और चार के Ratio में, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन में क्या गिवन होता है, प्रेजेंट ईयर, प्रेजेंट ईयर कह लो या करंट ईयर कह लो, या क्या कह लो इसको, करंट ईयर बोल दो, करंट ईयर। ये कहता है जो करंट ईयर में एक ही इनकम है ना, एक ही इनकम की बात कर रहा हूं मैं, जो ए की इनकम है वो लास्ट ईयर और करंट ईयर की इनकम का ratio, इसकी लास्ट ईयर और करंट ईयर की इनकम का ratio तीन ratio चार है। पहले तो मेरे को ये बताओ इसका मीनिंग क्या है, बस ये आपको समझ आ गया तो क्वेश्चन हो गया खत्म। यहाँ पे इसका मतलब ये है कि लास्ट ईयर अगर ये तीन रुपये कमाता था ना, तो इस साल कितने रुपए कमाता है बताओ, ये चार कमाता है, ठीक है। आप कहोगे सर पिछले साल तो ये वास्तव में तीन ही कमाता था, तो मैं कहता हूँ अगर पिछले साल तीन कमाता था तो अब की बार कितना कमाता है, चार, मतलब इसकी करंट ईयर की इनकम कितनी होगी बताओ, चार होगी, ठीक है, समझ आ गया। इसकी मान लो लास्ट ईयर और करंट ईयर की इनकम का ratio दे रखा है आपको चार ratio छः, मैं मान रहा हूँ, ठीक है, चार ratio छः दे रखा है। इसका क्या मतलब हुआ कि पिछली साल अगर ये चार रुपये कमाता था तो अब कितने कमाता है, छः कमाता है। और आप कहोगे सर ये तो चार ही कमाता था, तो मैं कहता हूँ इस साल ये कितने कमाता होगा, छः कमाता होगा। समझ आ गया, यहाँ तक तो I think सबको समझ आ गया होगा। अब आपको क्वेश्चन में ये दिया होगा कि इन दोनों की जो करंट ईयर की इनकम है ना, करंट ईयर्स इनकम का सम, ए और बी की करंट ईयर की इनकम का सम आपको दिया होगा मान लो दो हज़ार रुपये, तो आपसे अलग अलग इनकम पूछ लेगा। अब आप मेरे को बता दो करंट ईयर की इनकम इसकी कितनी है, चार यूनिट, इसकी कितनी है, छः यूनिट, चार और छः कितना हो गया, दस यूनिट, दस की वैल्यू कितनी है क्वेश्चन में, दो हज़ार, एक की वैल्यू कितनी होगी, दो सौ, तो ये कितना कमा रहा है बताओ, आठ सौ, और ये कितना कमा रहा है बताओ मेरे को, बारह सौ। आंसर आ गया। तो बस यही कंसेप्ट है, यही कंसेप्ट है लास्ट ईयर और करंट ईयर की इनकम वाला। तो इसके अंदर बस क्वेश्चन को मुश्किल कैसे बना देगा, अगर मैं इसी क्वेश्चन में आपसे ये बोलूं, देखो यहाँ पे तो मैंने क्या ले लिया था, डेटा आसान लिया ताकि मैं आपको चीज़ें स्टार्टिंग में समझा सकूं। जब भी आप कोई चीज़ स्टार्ट करते हो ना तो आप डेटा को हमेशा ईजी मानो ताकि आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट बैठ जाए, क्योंकि मुश्किल डेटा तो हम कभी भी फिर सोल्व कर लेंगे। यहाँ पे ए और बी की जो इनकम है वो कितनी है, थ्री ratio फोर है। ये कब की बात है, ये लास्ट ईयर की इनकम है, ठीक है, ये लास्ट ईयर की इनकम है। अब आपसे कहेगा, अब आपसे ये कहेगा कि इनकी जो लास्ट ईयर और करंट ईयर की इनकम का ratio है ना, लास्ट ईयर और करंट ईयर की इनकम का ratio ए का कितना है मान लो चार ratio पाँच है और बी का मान लो कितना है छः ratio आपका नौ है, छः ratio नौ या छः ratio तेरह मान लो, कुछ भी मान लो, इससे कोई फर्क पड़ता ही नहीं है, ठीक है। ये तो क्वेश्चन में गिवन होगा आपको, मैं क्वेश्चन को मुश्किल बना रहा हूँ अब आपके लिए। देखो इसका क्या मतलब है कि लास्ट ईयर अगर ये चार रुपये कमाता था ना तो इस साल कितने कमाता है, पाँच कमाता है। लास्ट ईयर अगर चार कमाते थे आप तो इस साल पाँच कमाते हो, तो बताओ लास्ट ईयर अगर एक कमाते थे तो इस साल कितना कमाते हो, पाँच बटे चार। लेकिन लास्ट ईयर तो आप कितना कमाते थे, तीन, तो तीन कमाते थे तो तीन से गुणा कर दो कितना आ जाएगा, पंद्रह बटे चार, यानी कि इस साल की इसकी इनकम कितनी हो जाएगी, फिफ्टीन बाई फोर। बस यही कंसेप्ट था जो मैं आपको समझाना चाहता था। पिछली बार मैंने तीन से तीन ले लिया था, चार से चार ले लिया था, लेकिन पेपर में इतना आसान क्वेश्चन नहीं आएगा, आपको सब लेवल के क्वेश्चन करने चाहिए। देखो अब पिछली बार अगर ये छः रुपये कमाता था तो अब कितना कमाता है बताओ, तेरह रुपये कमाता है। अगर एक कमाता था तो तेरह बाई छः, लेकिन कमाता तो ये चार था, तो चार कमाता था तो तेरह बाई छः गुना में चार, यानी कि दो और ये तीन, छब्बीस अपॉन में तीन, यानी कितना आ जाएगा ये छब्बीस अपॉन में तीन। तो मुझे बताओ दोनों की जो करंट ईयर की इनकम है ये क्या आ गई इनकी, करंट ईयर की इनकम आ गई, करंट ईयर की इनकम आ गई इनकी, तो उसका ratio कितना हो गया। अगर आप ratio की बात करें, अगर हम ratio की बात करें तो एलसीएम ले लो बारह, ये कितना आ जाएगा आपका पैंतालीस और ये कितना आ जाएगा बावन, यानी कि इन दोनों का ratio कितना आ गया पैंतालीस ratio बावन। और आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, क्या गिवन होगा कि इनकी जो करंट ईयर की इनकम है ना, करंट ईयर इनकम ऑफ, अब की बार मान लो आपको बी की इनकम दे देगा ये दस हज़ार चार सौ रुपये, तो कहता है ए की इनकम बताओ। तो मुझे बताओ बी की इनकम, जब आपको ratio पता लग गया करंट ईयर में, तो ये इसकी इनकम है, ये कितने गुना है बताओ, दो सौ गुना, तो इसकी इनकम को भी कितना कर दो, दो सौ गुना, यानी कि नौ हज़ार रुपये। यही इस क्वेश्चन का क्या है आंसर है। तो जो सबसे टफ क्वेश्चन बनता है ना इस कॉन्सेप्ट के ऊपर, वो मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। मेरा कहने का मतलब ये है, ये आप ये सोचो ये चार रुपये कमाता था पिछली साल, तो अब की बार पाँच कमाता है, यानी कि चार बुक्स की वैल्यू पाँच है, तो आपको बतानी है तीन बुक्स की वैल्यू कितनी होगी। भाई चार बुक्स अगर पाँच रुपये की आती है तो तीन बुक्स कितने की आएगी, आपको सिर्फ ये कंसेप्ट पता होना चाहिए, और ये तो कोई भी छोटा बच्चा भी बता देगा, ठीक है। तो बस यही कंसेप्ट इसके अंदर यूज होगा। अब मैं आपको चार पांच क्वेश्चन कराता हूँ अच्छे, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा इस कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड। देखो इसमें क्या कहता है, the ratio of the income of A and B one year ago. One year ago का मतलब वही पिछला साल हो गया, लास्ट ईयर हो गया। ए और बी दो पर्सन है, इनकी लास्ट ईयर की इनकम कितनी है, थ्री ratio टू है, और ratio of the original income to the increased income, original का मतलब पिछले साल की, इंक्रीज का मतलब बढ़ी हुई इनकम यानी कि इस साल की, ए की इनकम का ratio कितना है, two ratio three. Two ratio three का मतलब पिछले साल अगर ये दो रुपये कमाता था तो इस साल कितने कमाता है, तीन, और ऐसे ही बी का है तीन ratio चार। तो मेरे को बताओ ये लास्ट ईयर और करंट ईयर, ये लास्ट ईयर और करंट ईयर, ठीक है, ये कितना है दो ratio तीन है और ये कितना है तीन ratio चार है। तो मेरे को सबसे पहले इनकी करंट ईयर की इनकम का ratio बता दो। Ratio कैसे पता लगाते हैं, देखो अगर ये लास्ट ईयर में दो रुपये कमाता था तो अब कितना कमाता है तीन, यानी कि दो कमाता था तो अब कितना कमाता है तीन, तो एक की वैल्यू कितनी होगी थ्री बाय टू, लेकिन लास्ट ईयर तो ये तीन कमाता था तो अब कितने कमाएगा नाइन बाय टू, तो करंट ईयर में कितने कमाएगा नाइन बाय टू हो गया। लास्ट ईयर अगर ये तीन कमाता था तो अब की बार चार कमाता है, लेकिन ये तो दो ही कमाता है, तो दो की वैल्यू कितनी होगी चार बाय तीन गुणा में दो, यानी कि आठ बाय तीन। इनका क्या निकालो आप, ratio निकाल लो। Ratio निकालोगे छः एलसीएम आएगा, नौ तीन सत्ताईस और आठ दूनी सोलह, यानी कि इनकी करंट ईयर की इनकम का ratio आ गया सत्ताईस ratio सोलह। अब आपको क्वेश्चन में गिवन क्या है, देखो क्वेश्चन में गिवन क्या है ये देख लो।
The total present income of A and B together is this one. दोनों की इनकम का सम दे रखा है आपको, यानी कि सत्ताईस और सोलह तिरतालीस, तिरतालीस Ratio का सम है कितना आपको, इतनी वैल्यू है, तो एक की वैल्यू कितनी आ गई बताओ, पाँच सौ आ गई। एक की वैल्यू पाँच सौ आ गई आपकी। बी की करंट इनकम बतानी है, बी ये रहा सोलह गुना में कितना पाँच सौ, कितनी आ गई आपका आंसर कितना आ गया आठ हज़ार रुपये। तो देखो कितना ही टफ क्वेश्चन बना दे, मैं कहता हूँ आप इस क्वेश्चन को आराम से सोल्व कर दोगे। कोई किसी भी चीज़ में अर्थमेटिक में कोई एक दो कंसेप्ट को छोड़ के शॉर्ट ट्रिक आपको सीखने की जरूरत नहीं है, बेसिक मेथड पे रहो, आपके सारे क्वेश्चन फटाफट सोल्व होते रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, ये सारे क्वेश्चन इसी कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड है। The ratio of the last year income of A and A B and C, अब की बार तीन परसेंट आ गए, तो चाहे तीन परसेंट दे दो मेरे को, चाहे चार परसेंट दे दो, मेरे को पता है अगर मेरे को कॉन्सेप्ट आता है ना तो मैं इस क्वेश्चन को सोल्व कर दूंगा, ठीक है। While the ratio of their last year income to the current year income, मतलब कि लास्ट ईयर और current year, last year current year, last year current year, इनका Ratio कितना है बताओ। ये है चार Ratio पाँच, ये है आपका दो Ratio तीन और ये है तीन Ratio चार। मैंने क्या कहा, बस मुझे चाहिए इनकी करंट ईयर इनकम का Ratio, ठीक है। अब मैं ये बच्चों वाला काम नहीं करके दिखाऊंगा आपको, मैं कहता हूँ अगर ये पिछले साल चार कमाता था तो अब की बार पाँच कमाता है, तो बताओ तीन कमाता था तो कितने, भाई चार की वैल्यू कितनी है पाँच, तो तीन की वैल्यू तो कोई भी बता देगा ना, पाँच बाय चार गुना में तीन। तो यानी कि देखो इससे आप क्या कर रहे हो, चार बाय पाँच है ना, और तीन को आप मल्टीप्लाई कर रहे हो इस Ratio के रिवर्स से, ठीक है। तो पाँच तीन पंद्रह अपॉन में चार, तो आप क्या कर दो, इस चार को मल्टीप्लाई कर दो इस Ratio के रिवर्स से। कोई मैं रट्टा नहीं मरवा रहा आपको, मैंने कैलकुलेशन करके बताया आपको, ठीक है ना। दो, ये कितना आ गया आपका छः, और यहाँ पे इस पाँच को आप मल्टीप्लाई कर दो किससे, तीन बटे चार की जगह चार बटे तीन से, यानी कि बीस बाय थ्री। अब बारह क्या ले लो, एलसीएम ले लो, बारह एलसीएम लोगे तो ये कितना आएगा पैंतालीस, बारह को छः से करोगे बहत्तर और चार करोगे कितना आ गया अस्सी, तो इनका Ratio कितना आ गया पैंतालीस, बहत्तर और अस्सी। आपको क्वेश्चन में क्या गिवन है देखो, उनकी वर्तमान वर्ष की कुल आय आपको ये दे रखी है। कुल आय का मतलब कितने हो गए, तीनों का एडिशन, एडिशन कितना आएगा बताओ मेरे को, ये कितना हो गया एक सौ सत्रह और अस्सी, एक सौ सतानवे, एक सौ सतानवे यूनिट की वैल्यू आपको गिवन है कितनी नौ सौ पिचासी, यानी कि अठानवे हज़ार पाँच सौ। एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी बताओ, ये पाँच पे कट रहा है क्या, ये पाँच पे आपका कट जाएगा, उन्नीस पंजे कितने होते हैं आपके पिचानवे और सात पंजे कितने होते हैं पैंतीस, ये तो कितना आ गया आपका पिचानवे सौ पैंतीस आया। तो सात पे ये नहीं कट रहा तो ये किस पे कटेगा आप देख लो, नौ सौ पिचासी को आप एक सौ सत्तानवे से भाग कर रहे हो, आप एक बार कैलकुलेशन और चेक कर लेते हैं। ये कितना आ गया आपका पंद्रह बाय चार आ गया, तीन गुना में पाँच पंद्रह बाय चार और चार गुना में तीन बाय दो, ये कितना आ जाएगा आपका चार तीन बारह को दो से डिवाइड करोगे छः, और ये कितना पाँच चौके बीस, बीस बाय तीन, बारह एलसीएम लिया, पंद्रह तीन पैंतालीस, बारह छः के बहत्तर और चार बीस चौके अस्सी, तो ये आ गया आपका पैंतालीस और बहत्तर एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह में अस्सी जोड़ोगे एक सौ सतानवे, एक सौ सतानवे यूनिट की वैल्यू आपको क्वेश्चन में अट्ठानवे हज़ार पाँच सौ गिवन है, तो एक की वैल्यू निकाल लो। आप, आप एक बार है ना इतना ही करो, इसको सोचो मत ज़्यादा। एक की वैल्यू ये आ गई ना, आपसे पूछा क्या है, बी और सी की वर्तमान आय ज्ञात करो, बी प्लस सी की, यानी कि दोनों को एडिशन आपको फाइंड करना है। तो बी प्लस सी का एडिशन देखो कितना है, आपको बताओ, बी और सी का एडिशन कितना है, एक सौ बावन, तो यानी कि आपको एक सौ बावन Ratio की वैल्यू निकालनी है। तो नौ सौ अठानवे हज़ार पाँच सौ अपॉन एक सौ सतानवे गुणा में एक सौ बावन। अब इसको आप सोल्व कर लो, ये किस पे काटोगे देख लो। कैलकुलेशन अगर हम काटें इसको, ये तो उन्नीस पे कटता है, उन्नीस पे कटता है, लेकिन उन्नीस पे ये नहीं कटता। सात पे कटता है क्या, सात दूनी चौदह, सात पे भी नहीं कटता, तेरह पे भी नहीं कटता, उन्नीस पे भी नहीं कटता, तीन पे भी नहीं कटता ये। तो इसकी कैलकुलेशन में या तो कोई ना कोई यहाँ पे मिस्टेक हो सकती है या मेरे दिमाग में नहीं आ रही कैलकुलेशन। आप इसको सोल्व कर लेना, एक सौ सतानवे से डिवाइड ही कर लेते हैं हम, ठीक है। एक सौ सतानवे से डिवाइड करोगे पाँच बार जाएगा ये, पाँच बार जाएगा तो एक सौ सतानवे को पाँच से क्या कर लो, मल्टीप्लाई कर लो, उन्नीस पंजे पचानवे और तीन अठानवे। मैं वैसे ही कर रहा था, ये पाँच पे पूरा जा रहा है, ठीक है। कई बार क्या है कैलकुलेशन माइंड से स्किप हो जाती है, तो ये पाँच पे पूरा जा रहा है क्योंकि ssc के पेपर में कैलकुलेशन को कभी भी मुश्किल बनाया ही नहीं जाता। इसको पाँच सौ से गुणा कर लो, दो से डिवाइड करके एक हज़ार से क्या कर लो, गुणा कर लो, तो कितना आ जाएगा seventy six thousand. Seventy six thousand इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। तो मैं कहता हूँ कॉन्सेप्ट पे बने रहो, कैलकुलेशन अपने आप हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, ये इस कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड लास्ट क्वेश्चन है आज का, बहुत आसान क्वेश्चन है। बिटवीन टू कंसेक्यूटिव ईयर्स, दो लगातार सालों में my income are in the ratio two ratio three, यानी कि मेरी इनकम एक ही पर्सन है यहाँ पे, ये इसकी क्या है लास्ट ईयर की इनकम है, दो कंसेक्यूटिव, कंसेक्यूटिव का मतलब लगातार, कंजुगेटिव, ठीक है। ये मेरी क्या है प्रेजेंट ईयर की इनकम है, ये आपको क्वेश्चन में गिवन है। और क्या गिवन है, एक्सपेंडिचर कितने हैं मेरे, फाइव Ratio नाइन है, यानी कि ये तो इसकी दो साल की इनकम का Ratio है, यानी पिछले साल ये दो रुपये कमाता था, अब तीन कमाने लग गया। अब पिछले साल अगर ये पाँच रुपये खर्चा करता था, अब नौ करने लग गया। आपको क्वेश्चन में क्या गिवन है, if my income in the second year is forty five thousand, देखो सेकेंड ईयर की इनकम इसकी पैंतालीस हज़ार गिवन है, ये सेकेंड ईयर की इनकम यानी कि प्रेजेंट ईयर की पैंतालीस हज़ार, तो तीन की वैल्यू कितनी है पैंतालीस हज़ार है, ये हो गया। And my expenses in the first year is पच्चीस हज़ार, फर्स्ट ईयर में एक्सपेंडिचर देखो ये रहा पच्चीस हज़ार, तो मुझे बता दो ये इस, इसने क्या बतानी है, find my total saving of the two year, दोनों साल की टोटल सेविंग। यहाँ से मेरे को बताओ तीन की वैल्यू अगर पैंतालीस हज़ार है, अगर तीन की वैल्यू पैंतालीस हज़ार है तो इस दो की वैल्यू कितनी आ गई, तीस हज़ार आ गई, यानी पहले साल की इनकम कितनी तीस हज़ार। पाँच की वैल्यू पच्चीस हज़ार है तो पाँच हज़ार से गुणा करो तो नौ पंजे कितने हो जाएंगे पैंतालीस, तो यानी कि इस साल का खर्चा कितना आ गया आपका पैंतालीस हज़ार। तो बताओ टोटल सेविंग बतानी है, यहाँ पे सेविंग कितनी है बताओ मेरे को, सेविंग कितनी है यहाँ पे आपकी, तीस हज़ार रुपये आप कमाते हो, पच्चीस खर्च कर दिया, सेविंग कितनी होगी? पाँच हज़ार। यहाँ पे पैंतालीस कमाते हो, पैंतालीस ही खर्च कर दिया, सेविंग कितनी होगी? जीरो। तो टोटल सेविंग कितनी आ गई आपकी? पाँच हज़ार। और आपसे टोटल सेविंग क्वेश्चन में पूछी गई थी, आंसर कितना आ जाएगा? पाँच हज़ार। तो बिल्कुल बेसिक लेवल का क्वेश्चन था, इसमें कोई खास बात नहीं थी समझाने वाली। तो आज के लेक्चर में हम इतना रखते हैं। सात टाइप हमारी ratio Proportion की हो चुकी है। देखो मैं आपको जो भी चैप्टर, जो भी टॉपिक करवाऊंगा ना, वो मैं टाइप बना के इसलिए कराता हूँ ताकि एक पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चंस के ऊपर आपका फोकस बना रहे, आपको समझ आए कि उस टाइप के क्वेश्चंस को सोल्व करने का बेस्ट मेथड क्या है, अप्रोच क्या होनी चाहिए क्वेश्चन को सोल्व करने की, क्वेश्चन की स्टार्टिंग कैसे करते हैं, ठीक है। और प्रीवियस ईयर के अंदर जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं उनकी हमारी साथ साथ में क्या है, प्रैक्टिस भी हो जाती है। तो इसलिए जब भी आप कोई नया टॉपिक पढ़ते हो ना अर्थमेटिक में या मैथ्स के किसी भी टॉपिक में, तो आप क्या करो, उसको टाइप वाइज पढ़ो। अलग अलग टाइप के जैसे आपको क्वेश्चन दिखे ना, आप उनको अलग अलग टाइप में अपने आप भी आप डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो कि इस क्वेश्चन को मैं इस टाइप में रखूंगा, इस क्वेश्चन को इस टाइप में रखूंगा। फिर उससे आपके फ़ायदा ये होगा, अगर आप उन सभी टाइप को बिल्कुल अच्छे से समझ के और प्रैक्टिस कर लेते हो, फिर आप कोई भी बुक लगाओगे ना तो आपके क्वेश्चन आसानी से सोल्व होने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। पहले मिक्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस कभी नहीं करनी चाहिए। जैसे बच्चे आजकल व्हाट्सएप ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप पे आपको ना स्क्रीनशॉट भेज देते हैं और उसका सॉल्यूशन मांगते हैं। वो सॉल्यूशन मांगने से क्या होगा, आपको सिर्फ वो क्वेश्चन सोल्व करना आएगा, लेकिन ना तो आपके कंसेप्ट समझ आएगा, क्योंकि वहाँ पे क्या होते हैं, सिर्फ स्टूडेंट ही होते हैं। तो स्टूडेंट कोई ऐसा नहीं होगा कि आपको कंसेप्ट समझा देगा। आप वो क्वेश्चन कर लोगे, एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन कर लोगे, लेकिन फिर आपके सामने जब नया क्वेश्चन आएगा उस कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड, आप फिर जो है ना उसमें गलती करोगे। तो इससे अच्छा है आप एक टॉपिक को बहुत अच्छे से पढ़ लो, डिटेल में पढ़ लो, फिर आपको कहीं ज़रूरत नहीं पड़ेगी कोई ग्रुप ज्वाइन करने की। आप अपनी बुक से प्रैक्टिस करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से प्रैक्टिस करो, आपका मैथ अच्छा होता जाएगा, ठीक है। आज के लेक्चर में हम इतना ही रखते हैं। Thanks for watching this video, see you in the next lecture, till then bye bye, take care.